हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को bennett university के बारे में बताऊंगा, यानी कि बीटेक में इसमें क्या Admission प्रोसेस है, कौन कौन सी ब्रांचेस आपको देखने के लिए मिलेंगी, इसकी फ़ीस आपकी कितनी लगेगी, 4 साल की सारी डिटेल में फ़ीस स्ट्रक्चर बताऊंगा। उसके बाद Scholarship के बारे में बात करेंगे, साथ में Placements भी बताऊंगा और ओवरऑल Review भी दूंगा। तो सारी डिटेल्स, और ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो ला चुका हूं कई सारे कोर्सेज पर। आज बीटेक कंप्यूटर साइंस हो गया, चाहे बीटेक की इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई, जितनी भी ब्रांचेज हैं सबके बारे में बात करेंगे और अलग अलग ब्रांचेस की अलग अलग फीस है, सारी चीज़ें जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यार सिंपली अगर Admission प्रोसेस की बात करें तो अगर आपने जेईई मेंस दिया है तो भी Admission हो सकता है, नहीं दिया है तो भी हो सकता है, मेरिट बेस भी हो सकता है और डायरेक्ट Admission भी यहाँ पर होता है। और यहाँ पर सिंपली क्या करना है, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, देख सकते हो क्लिक यहाँ पर, क्लिक ऑन अप्लाई। उसके बाद आपको फॉर्म फिल करना रहता है और उसके बाद आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना पड़ता है ऑफिशियल वेबसाइट पर जो भी है। सो यहाँ देख सकते हो आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी देनी होती है, साथ में उसके बाद फाइनली सबमिट कर देना होता है। और अगर आप प्राइवेट कॉलेजेस की काउंसलिंग करवाना चाहते हो तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं आपको। अब देखो यहाँ पर मैं आपको फीस बता देता हूँ। तो सबसे पहली जो ब्रांच है वो यहाँ पर देख सकते हो बीटेक कंप्यूटर साइंस है। तो सबसे फर्स्ट ईयर की फीस आपकी ट्यूशन फीस जो लगेगी वो 3,80,000 है, 390, 3, 4 लाख, 4 लाख, टोटल 15.7 लाख आपकी ट्यूशन फीस लगेगी। और यहाँ पर कुछ ये रजिस्ट्रेशन चार्जेस भी देख सकते हो, तो टोटल 16 लाख आपकी बीटेक की फीस लगेगी। और वहीं बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच की, देख सकते हो, या फिर इन सारी ब्रांचेस की, इंजीनियरिंग फिजिक्स हो गया, मैकेनिकल हो गया, बायोटेक हो गया, सारी है, तो इनकी फीस थोड़ी कम देखने के लिए मिलती है, देख सकते हो 15 लाख के अराउंड लगेगी, 360, 370। और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन 45,000। और वहीं बात करें इंटीग्रेटेड प्रोग्राम की, यानी कि 5 ईयर का बीटेक प्लस एमटेक, तो यहाँ पर देख सकते हो 360, मतलब एक साल का एक्स्ट्रा लगेगा तो आपका अराउंड 19 लाख के अराउंड फीस बनता है। देखो अब यहाँ पर हम स्कॉलरशिप्स की बात कर लेते हैं, 2024 में क्या क्या Scholarship और किसको देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे पहले अगर आप जेईई मेंस देते हो तो आपको Scholarship में बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा, इसीलिए जेईई मेंस आप दो ही, चाहे अगर आप डायरेक्ट Admission भी अगर लेना चाहते हो फिर भी आप जेईई मेंस ट्राई करो। तो यहाँ पर देख सकते हो अगर आपकी 90 से ऊपर परसेंटाइल है तो आपके ट्यूशन फीस में 50% का ऑफ रहेगा, यानी कि अगर 4 लाख है तो 2 लाख ही सिर्फ लगेगा, इस बात का ध्यान देना है। और अगर इतनी परसेंटाइल है तो आपकी इतनी ऑफ हो जाएगी, इतनी है तो इतनी आप देख सकते हो। सेम अगर आप 12th के मार्क्स से लेना चाहते हो तो 96 प्लस, फिर ये रेंजेस आप देख सकते हो और यहाँ पर इसके आईबी का स्कोर देख सकते हो। अब नेक्स्ट यहाँ पर बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स की Scholarship की बात करें, क्योंकि वो बीटेक कंप्यूटर साइंस था, इलेक्ट्रॉनिक्स में आपको ज़्यादा बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा क्योंकि फीस भी कम है और जो अभी मैंने ब्रांचेस बताई थी, तो इसमें देखो इसमें 80 परसेंटाइल से ऊपर भी आपको 50% का ऑफ मिल रहा है, तो काफ़ी सही चीज़ है ये। साथ में यहाँ पर देख सकते हो तो इसमें ज़्यादा Scholarship भी मिल रही है और फीस भी कम है। Then आपको इंजीनियरिंग फिजिक्स जैसी ब्रांचेस में भी Scholarship देखने के लिए मिलता है। अगर आप बायोटेक में इंटीग्रेटेड करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर नीट के बेसिस पर भी Scholarship देखने के लिए मिलेगा और 12th और आईबी के तो मिल ही रहा है आपको। अब देखो Placements की अगर हम बात करें तो बीटेक की बात करें, देखो बीटेक की प्लेसमेंट बता रहा हूँ मैं आपको 450 प्लस, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ये जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा कंजस्टेड है आपको पता है।
सो यहाँ पर 450 प्लस ऑर्गेनाइजेशन यानी कंपनीज ने पार्टिसिपेट किया है प्लेसमेंट के लिए। एवरेज पैकेज यहाँ पर बीटेक का 10 लाख का एवरेज पैकेज है, तो काफ़ी अच्छा बोलेंगे इसको, डिसेंट। एंड वहीं अगर हाईएस्ट पैकेज की बात करें, ये बीटेक का बता रहा हूँ सिर्फ, ये 1.2 करोड़ पर एनम का गया है। और टॉप 10 परसेंटाइल का जो एवरेज पैकेज है वो 26.2 है, जिसके अंदर टॉप ब्रांचेज ही होते हैं ऑब्वियसली। और यहाँ पर ये कुछ टॉप रिक्रूटर्स हैं, तो आप देख सकते हो, तो काफ़ी अच्छी Placements हो जाती है यहाँ। सो ओवरऑल अगर मैं Review की बात करूँ तो मैं आपको सबसे पहले यही बोलूँगा, आप जेई मेंस दो, उसके बाद आप IITs, NITs, triple ITs, GFTI, इन सब की आप मतलब इन सबको टारगेट करो। बट बैकअप ऑप्शन के लिए आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई कर सकते हो, इस बात का ध्यान देना है। और जो काउंसलिंग का फॉर्म है वो आप वहाँ पर भी जाकर चेक कर सकते हो। सो या फिर अगर आप डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हो तो ले सकते हो। और बैकग्राउंड से नॉइज़ आ रही होगी तो माफ़ी चाहूँगा। और अगर Scholarship मिल रहा है 50% का या 40% का भी, तो काफ़ी सही ऑप्शन बन जाता है ये, तो एक बार आप जाकर ज़रूर चेक कर सकते हो। बाकी यहाँ पर कुछ भी डाउट हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछना, या फिर इंस्टाग्राम पर भी, मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। और ऐसी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ, कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो, इसीलिए बेल आइकन प्रेस कर देना। बाकी मिलते हैं कल की एक और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।